हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरा मेन फैब्रिक है और ये डिज़ाइन मैं बना रही हूँ बोट नेक के अकॉर्डिंग, तो उसी के हिसाब से आप बोट नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। सबसे पहले देखिए, हमें नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेना है। अगर आपका फैब्रिक नीचे से सीधा नहीं है तो उसके बाद टोटल लंबाई लेंगे। तो टोटल लेंथ मैंने यहाँ पर रखी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। और बोट नेक के अकॉर्डिंग थर्टी फोर साइज़ का बैक पार्ट में यहाँ पर कटिंग कर रही हूँ, तो उसी के हिसाब से शोल्डर एंड आर्म होल का मेजरमेंट लेंगे। शोल्डर एंड आर्म होल लिए हैं मैंने यहाँ पर सात इंच, सेवन इंच पर हमने इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है। इसके बाद चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर लेंगे साढ़े आठ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। चेस्ट की लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेनी है। वन इंच पर आर्म होल की गोलाई करेंगे, हाफ इंच शोल्डर को डाउन करेंगे। कमर का मेजरमेंट लेंगे, कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग यहाँ पर होगा सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। तो मेरी मार्किंग यहाँ पर कंप्लीट हो गई है और अब हमने कर लेना है इसकी कटिंग। तो इस तरीके से हम बैक पार्ट को अस्तर पे कट करेंगे। इसके बाद मेन कपड़े पर रखकर भी इसकी कटिंग कर लेंगे। साइड से जो प्लेन फैब्रिक है इस, इस कपड़े में वो भी मैंने कटिंग कर लिया है डिज़ाइन में यूज़ करने के लिए। अब हमें लेना है गले का मेजरमेंट। गले की चौड़ाई रख रही हूँ मैं यहाँ पर चार इंच, गले की लंबाई ली है तीन इंच और एक छोटा गला बनाएंगे बोट नेक का शेप देते हुए। नीचे की तरफ छोड़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए मार्क करेंगे वन पॉइंट फाइव इंच। यहाँ से थ्री इंच आपको छोड़ देना है और फिर चार इंच पर विड्थ में मार्क करना है। दोनों तरफ से चार चार इंच पर मार्क कर लेंगे और एक चौकोर बॉक्स बना लेंगे इस तरीके से। इसके बाद हमने यहाँ पर गले का शेप ड्रॉ करना है, तो सिर्फ हमें ऊपर की तरफ से हल्की सी गोलाई यहाँ पर दे देनी है इस तरी, इस तरीके से। अब मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ पेपर पेस्टिंग का। सेंटर से पेपर पेस्टिंग को हमने इस तरीके से खोल कर रख लेना है और इसके बाद एज it is यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए नीचे वाली जो मार्किंग हमें दिख रही है वही मार्किंग पेपर पेस्टिंग के ऊपर से भी कर लेनी है और अच्छे से यहाँ पर गले का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं होता है तो भी आप इस गले को बना सकते हैं। इसकी कटिंग करके नीचे वाला जो नेक है इसे सिलाई लगाकर पलट के आप बना सकते हैं। गले का शेप मैंने दोनों तरफ ड्रॉ कर दिया है। इसके बाद मैं बाहर की तरफ से एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए पेपर पेस्टिंग पे इसकी कटिंग कर रही हूँ। सेंटर में ऊपर और नीचे की तरफ कटिंग कर देंगे इस तरीके से और इसे हम अस्तर के ऊपर अटैच कर देंगे। अस्तर पे भी हमें सेंटर कट कर देना है। सेंटर मार्किंग से सेंटर मार्किंग मिलाते हुए यहाँ पर मैं पिन लगा दूंगी इस तरीके से। इसके बाद हमने इस पर एक रफ स्टिच लगा देनी है। आप चाहें तो प्रेस से इसे कपड़े के ऊपर पेस्ट कर सकते हैं, आसानी से ये चिपक जाता है। इसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है।
पेपर पेस्टिंग को मैंने अस्तर के कपड़े के साथ अटैच कर दिया है। अब मैं यहाँ पर पिन लगा रही हूँ। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर पिन के साथ इसे अटैच कर देना है और जो मार्किंग की है गले की हमने, उस मार्किंग के ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। बिल्कुल मार्किंग के ऊपर सिलाई चलाते हुए इसे कंप्लीट कर लेंगे और सेंटर में एक छोटा कट लगाएंगे और बाकी सारा कपड़ा भी कटिंग करके निकाल देंगे। इस तरीके से हमें इस कपड़े को कट करके निकाल देना है। ये देखिए, सारा एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देना है, सिर्फ एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए कपड़े को, और पूरे ही नेक के ऊपर इस तरीके से छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। ये कट लगाने से गला अच्छे से फोल्ड हो जाता है। तो इस तरीके से हम कट लगाएंगे। कपड़े को अंदर की तरफ करते हुए पहले हम इस तरीके से करेंगे और यहाँ पर क्रिस बनाएंगे नाखून से। इजीली ये कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा और गला आपका फिनिशिंग के साथ बन के आ जाएगा। हाथों से अच्छे से फिनिशिंग दे देनी है कपड़े को। फिनिशिंग कर देने के बाद एक सिलाई हमने ऊपर कॉर्नर की इस तरीके से लगा देनी है ताकि नेक हमारा अच्छे से यहाँ पर बैठ जाए। सिलाई कंप्लीट करने के बाद हम बाहर की तरफ से भी सिलाई लगा देंगे इस पर और जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है बाहर की तरफ उसे कटिंग करके निकाल देंगे। इस तरीके से हमने सारा ही एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर देना है। अस्तर के बराबर से फैब्रिक को कट कर लेंगे। अब हमें ऊपर वाला नेक कटिंग करना है, तो यहाँ पर मेजरमेंट ले लेंगे चार इंच और लंबाई में तीन इंच। विड्थ रखी थी मैंने यहाँ पर फोर इंच, लेंथ में लिया था थ्री इंच। प्रॉपर यहाँ पर नेक की कटिंग मैंने कर दी है। बोट नेक कट करना है और सिलाई लगा देनी है। इसके बाद हम उरई पट्टी से इसकी फिनिशिंग करेंगे। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच की चौड़ाई में पट्टी को कट किया है। एक पैर का मार्जिन लेते हुए पट्टी को हमने यहाँ पर अटैच कर देना है इस तरीके से और पूरी ही पट्टी के ऊपर लगा लेंगे छोटे-छोटे कट। तो इस तरीके से कट कर लेना है। अब हमने एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा देनी है। एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देंगे। बस हमें यहाँ पर उतनी ही पट्टी रखनी है जितनी कि हमें फोल्ड करना है। पट्टी को यहाँ पर इस तरीके से हमने फोल्ड कर लेना है।
अब हमने देखिए ऊपर और नीचे का नेक तैयार कर लिया है। तो कपड़े को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। एकदम मैंने यहाँ पर सेंटर से भी नहीं किया है, सेंटर से थोड़ी दूरी पे कपड़े को फोल्ड किया है और यहाँ पर हमने साढ़े तीन इंच की लेंथ में प्लेट्स डाली है। नेक हमारा इस तरीके से आ जाएगा। इसके बाद मैं लगा रही हूँ नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो यहाँ पर कमर पट्टी इस तरीके से अटैच कर देनी है। नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे। कमर पट्टी को कर लेंगे अंदर की तरफ फोल्ड। तो इसी के साथ हमारा जो ये डिज़ाइन है वो कंप्लीट, जो बैक नेक है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसका डिज़ाइन हमें बनाना है। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पट्टी ली है। पट्टी की जो विड्थ रखनी है आपको लगभग वो ढाई इंच की रखनी है। 2.5 इंच इसकी चौड़ाई रहेगी। इसे डबल फोल्ड करते हुए सीधी सीधी सिलाई हमने लगा लेनी है। सीधी पट्टी ही कट की है। इस कपड़े में जो साइड में प्लेन फैब्रिक था उसी से मैं ये डिज़ाइन बना रही हूँ। आप चाहें तो कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक भी ले सकते हैं। इस पट्टी को पलट के सीधा कर लेना है हमें और इसी तरीके से इतनी ही लेंथ में पट्टी में एक और तैयार करूँगी। अब इसे अच्छे से हमें हाथों से फिनिशिंग दे देनी है। आप चाहें तो कॉर्नर की एक सिलाई भी लगा सकते हैं। इसे लेंथ में आपको कट करना है साढ़े तीन इंच की लेंथ में। तो इस तरीके से इंच टेप से नाप लीजिएगा, उसके बाद इसे कट कर लीजिएगा। बराबर से हमने पट्टी को इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और साढ़े तीन इंच की लंबाई में इन्हें कट कर लेना है। और भी पट्टियाँ मैंने इसी तरीके से तैयार कर ली हैं। इसके बाद सुई धागे से स्टिच कर देना है। इस तरीके से रफली आप इस तरीके से स्टिच कर दें पट्टी को और थोड़ा सा धागे को खींच के दूसरी तरफ से इसे स्टिच कर देंगे तो ये हमारे पास एक फूल तैयार हो जाएगा डिज़ाइन बनाने के लिए। तो हमारे ये जो बाकी सारे पैटर्न है मेरे वो भी मैं इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। तो इस तरीके के फूल आप बनाकर अपने ब्लाउज़ के बैक नेक में डिज़ाइन बना सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं यहाँ पर पूरे ही फ्लावर कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। अब देखिए हमें फ्लावर यहाँ पर अटैच करना है। तो इस तरीके से एक एक फ्लावर लेते जाएंगे और अगर आपके पास कम फ्लावर तैयार होते हैं तो थोड़ी थोड़ी दूरी पे आप इन्हें लगा सकते हैं। बीच बीच में एक मोती भी स्टिच कर सकते हैं। तो मैं बिल्कुल हल्का सा यहाँ पर गैप दे रही हूँ, ज़्यादा गैप नहीं दिया है। आधा इंच से भी थोड़ा ही गैप मैंने यहाँ पर दिया है। फ्लावर हमने पूरे ही नेक पर लगा लेने हैं और ये नेक यकीन मानिए बहुत ही सुंदर और सोबर लगेगा। आप लोग ये वाला डिज़ाइन ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से पूरा हमें नीचे तक इसे स्टिच कर देना है।
और इस नेक को अगर आप इसी तरीके से सिंपल रखना चाहें तो सिंपल भी रख सकते हैं। मैं इस पर लेस का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से सेंटर से मैंने लेस लगाना शुरू किया है और पूरा गोलाई में देते हुए हमें इस तरीके से लेस को अटैच करना है। जहाँ पर भी आप लेस को घुमा, घुमाते हैं, वहाँ पर एक छोटी प्लेट्स डाल दिया कीजिए, उससे हमारा जो गले का शेप है वो प्रॉपर दिखता है। तो मैंने यहाँ पर एक प्लेट्स डाली है। अब यहाँ तक लाते हुए एक्स्ट्रा लेस को कट कर दिया है, इसे फोल्ड करके पक्का कर दिया है। ऊपर वाले नेक पर भी मैं इसी तरीके से लेस को अटैच कर दूंगी। ये देखिए मैंने यहाँ पर नेक पर भी लेस को अटैच कर दिया है और ये जो फ्लावर हमने बनाए हैं इनके ऊपर मैं मोती स्टिच कर रही हूँ। तो आप अपनी पसंद से कलर कॉम्बिनेशन में मोती ले सकते हैं। मेरे पास ये रेड कलर में मोती थे तो मैंने यहाँ पर रेड मोती अटैच करे हैं। आप गोल्डन भी ले सकते हैं। मोती का साइज़ भी आप अपनी पसंद से छोटा या बड़ा करके ले सकते हैं। तो पूरे ही फ्लावर पे मैं यहाँ पर मोती लगाकर इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। इसी के साथ मेरा ये जो नेक डिज़ाइन है वो बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।